उदाहरण दो, यदि त्रिभुज ABC में AP बराबर PB और CP लंब हो AB पर तो सिद्ध कीजिए कि पहला, त्रिभुज CPA सर्वांगसम है त्रिभुज CPB और दूसरा AC बराबर BC।
अब हम उदाहरण दो पर बात करने जा रहे हैं। उदाहरण दो में जो हमें समस्या दी हुई है आपके सामने है, एक त्रिभुज ABC हमें दिया हुआ है और ये बताया गया है कि इस त्रिभुज में भुजा AP और PB बराबर है। ये आप देख रहे हैं AP और PB बराबर है। दूसरी जानकारी हमें दी हुई है कि CP लंब है AB पर। C से एक जो CP आप देख रहे हैं एक रेखाखंड है, वो रेखाखंड रेखाखंड AB पर लंब है। ये जानकारी हमें दी हुई है और हमें सिद्ध करना है कि जो दो त्रिभुज बन रहे हैं, त्रिभुज CPA, त्रिभुज CPA और त्रिभुज CPB, ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, ये हमें प्रमाणित करना है, सिद्ध करना है। और दूसरी एक चीज़ और सिद्ध करनी है, वो है कि भुजा AC भुजा BC के बराबर है। आप देख रहे हैं ये AC और ये BC ये आपस में बराबर है। ये दूसरी चीज़ है जो हमें सिद्ध करनी है। तो चलिए देखें, हम सर्वांग समता के प्रमेय का उपयोग करेंगे और ये बताएँगे कि त्रिभुज सर्वांगसम है अथवा नहीं, और सर्वांगसम होने के बाद की स्थितियाँ क्या हैं। आप देखिए, त्रिभुज CPA और CPB में ये भुजा AP और दूसरे त्रिभुज की भुजा PB आपस में बराबर है, और चूँकि CP AB पर लंब है तो आप देख सकते हैं कि ये समकोण होगा, और यदि ये समकोण है तो दूसरी तरफ का जो कोण भी है, दूसरी तरफ का जो कोण है वो भी समकोण होगा। तो इन परिणामों को हम लिख लें। हम लिखें त्रिभुज CPA और त्रिभुज CPB में भुजा AP बराबर भुजा PB, AP बराबर PB ये हमें दिया हुआ है, और कोण P पर बनने वाला कोण CPA, कोण CPA बराबर कोण CPB, CPB ये दोनों बराबर हैं क्योंकि ये समकोण है। ये भी हम लिख लें। अब आप देख रहे हैं कि इन दोनों त्रिभुजों में भुजा CP उभयनिष्ठ है, दोनों त्रिभुजों में मौजूद है। इसको हम लिख लें। पहले त्रिभुज की भुजा CP दूसरे त्रिभुज की भुजा CP के बराबर है और ये उभयनिष्ठ है।
उभयनिष्ठ भुजा। और ऐसी परिस्थिति में आप देख रहे हैं कि पहले त्रिभुज की दो भुजाएँ ए पी और सी पी, दूसरे त्रिभुज की भुजाएँ पी बी और सी पी के बराबर है और इन दोनों भुजाओं के बीच बनने वाला कोण भी आपस में बराबर है। जैसे सी पी और ए पी के बीच बनने वाला कोण समकोण है, वैसे ही सी पी और पी बी के बीच बनने वाला कोण समकोण है। इस परिस्थिति में आप कह सकते हैं कि त्रिभुज सी पी ए और त्रिभुज सी पी बी सर्वांगसम है। ये कथन हम लिख लें, त्रिभुज सी पी ए सर्वांगसम है त्रिभुज सी पी बी के। ये प्रमाणित हुआ, सिद्ध हुआ। और जब कोई दो त्रिभुज सर्वांगसम है तो उनके शेष अवयव अपनी अपनी संगत भुजाओं या कोणों के बराबर होंगे। उस स्थिति में आप कह सकते हैं कि पहले त्रिभुज की भुजा ए सी दूसरे त्रिभुज की भुजा बी सी के बराबर है। ये भी हम लिख लें तो पहले त्रिभुज की भुजा ए सी बराबर है दूसरे त्रिभुज की भुजा बी सी के। तो ये दूसरा कथन था जो हमें सिद्ध करना था और ये भी सिद्ध हुआ। इस तरह से आप देख रहे हैं कि दिए हुए चित्र में जो दो त्रिभुज बन रहे हैं उन दोनों त्रिभुजों के भुजाएँ ए सी और बी सी आपस में बराबर है और दोनों त्रिभुज भी सर्वांगसम है। और ये आपको प्रमाणित करना था, आप भी एक बार कोशिश कीजिए।